170 किलोमीटर रेंज के साथ लांच हुआ अब तक का सबसे फास्ट इलेक्रिक स्कूतर गोगोरो पॉल्स इलेक्रिक स्कूतर ब्रांड है जिन्होंने अपना नया पल्स लांच किया जिसमें अब तक की सबसे फास्ट अक्सेलरेशन मिलती है। आए जानते हैं इस स्कूटर के बारे में पूरी बात, परफॉर्मेंस, रेंजवा चार्जिंग। गोगोर उपस एलेक्ट्रिक स्कूटर को एक प्रीमियम वाइरोफोस डिजाइन मिला है जो इसके प्रेजन्स को और भी ज्यादा शांदार बना देता है। ब्रांड ने इसको काफी शांदार एरोडैनेमिक दिये हैं वा एर कूलंग को आप्टिमाइज कर इसके काफी स्मार्ट बनाया। इस स्कूटर में मिलती है 9 किलोवाट की पीक पावर जो इसे काफी दमदार बनाती है। ये दुनिया का पहला हाइपर ड्राइब पॉवर ट्रेन वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर है। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको मिलती है कटाय एज एचेक मोटर जो निकालती है 378 न्यूटन मीटर का पीक टार्क। ये स्कूटर जीरो से 50 किलोमीटर प्रती घंटा की स्पीड केवल 3.05 सेकंड में पकड़ लेता है। ये एक हाई परफॉर्मेंस इलेक्ट्रिक स्कूटर है जो एक कमाल का अनुभव दे सकता है। मिलते हैं सभी एडवांस फीचर। गोगोर उपर्स इलेक्ट्रिक स्कूटर में ब्रांड ने अब तक की सबसे प्रीमियम वो एडवांस फीचर डाले हैं जो इसको काफी प्रीमियम बनाते हैं। इस स्कूटर में आपको मिलती है 10.25 इंच की पेनोरमिक HD स्क्रीन, GPS नेविगेशन, राइडिंग मोड, अलाय वी, डिस्क ब्रेक, ABS ब्रेक, नया क्वालकॉम, ससनेफ ड्रगन QWM 2.29 या डिजिटल चेसी। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिल्ट क्वालिटी सबसे प्रीमियम है जो इसको एक एडवांस इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाती है। इस स्कूटर में आपको हाई-टेक इंजिनिरिंग से परफॉर्मेंस और फीचर दोनों को आध्वनिक बनाया गया। अभी तक कमपनी ने इसके भारत में लांच के बारे में कोई भी ओफिक केल जानकारी नहीं दी है। लेकिन उम्मीद है ये बहुत जल्ग देश में लांच होगा।